हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC eTUTOR में। अपनी मेडिसिन सीरीज को जारी रखते हुए आज का जो हमारा वीडियोस होने वाला है वो होगा Ecosprin Tablet के बारे में। Ecosprin Tablet बहुत ही कॉमनली यूज मेडिसिन है, बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती है। मेनली इसके ब्लड थिनर और antiplatelet एक्शन के कारण ये बहुत ही ज़्यादा प्रचलित है और doctor इसे बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब करते हैं। तो इसी टैबलेट के बारे में आज हम जानकारी देने वाले हैं कि ये टैबलेट कब लेनी चाहिए, क्या इसका साइड इफेक्ट होता है, किससे कॉन्ट्राइंडिकेशन होता है, डोजेस क्या है, मतलब संपूर्ण जानकारी, इसकी कंप्लीट information आज के वीडियोस में हम देंगे। बने रहिएगा डियर। उससे पहले आज का जो हमारा disclaimer होगा कि ये वीडियो बस एक जानकारी के एजुकेशन पर्पस से है। इस वीडियो के माध्यम से आप कोई भी मेडिसिन, कोई भी दवाई खुद से लेने का प्रयास नहीं करिएगा। बिना किसी डॉक्टरी सलाह के कोई भी मेडिकेशन लेना बहुत ही हानिकारक होता है। तो चलिए डियर स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। Ecosprin Tablet के अंदर क्या कंटेंट होता है। तो Ecosprin Tablet जो हमारी होती है मेनली एस्प्रिन उसमें होता है। Ecosprin एक यूएसवी फार्मास्यूटिकल के द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है, जो कि 75 mg, 150 mg और 325 mg के कंटेंट में के फॉर्म में आती है। मेनली इसमें एस्प्रिन होता है, जिसे हम एसिटिल सैलिसिलिक एसिड भी बोलते हैं, जो कि एक non steroidal anti inflammatory category की ड्रग है। और ये मेडिसिन मेनली एस्प्रिन का जो यूज होता है वो पेन, फीवर, इन्फ्लामेशन को रिड्यूस करने के लिए होता है। और इसके साथ ही साथ इसका जो मेन एक्शन हुआ ब्लड को पतला करना, साथ ही साथ क्लॉट फॉर्मेशन जो ब्लड का हो रहा है उसको प्रिवेंट करती है और सबसे main anti platelet action show करती है, इसीलिए इसको मेनली कॉमनली दिया जाता है। ठीक है, उसके बाद हम बात करेंगे Ecosprin जो टैबलेट है उसके यूजेस के बारे में, कहां कहां यूज हो रही है। अब हमने बात किया कि antiplatelet एक्शन शो कर रही है, ब्लड को पतला कर रही है, तो मेनली हम हार्ट के कंडीशन में, angina के कंडीशन में इसका यूज देखेंगे। सबसे पहले होता क्या है कि जो हमारी वेन्स होती है उसमें जो ब्लड फ्लो कर रही है इंजरी के समय, या कभी-कभी होता क्या है कि जो प्लेटलेट होती हैं आपस में स्टिक कर जाती हैं, जिसके कारण वो क्लॉक बना लेती हैं, क्लॉट करती हैं और जो वेन्स होगा हमारा जो ब्लड लेके जा रहा है उसको ब्लॉक कर देंगी, जिसके कारण heart attack, chest pain, angina की कंडीशन उत्पन्न होती है। उस कंडीशन में हम इस टैबलेट को प्रिस्क्राइब करते हैं। मेनली देखेंगे कि angina के प्रिवेंशन में ये टैबलेट दी जाती है, हार्ट रिलेटेड जो chest pain है उससे ट्रीट करती है, साथ ही साथ हार्ट अटैक का प्रिवेंशन और ट्रीटमेंट करती है और स्ट्रोक का भी ट्रीटमेंट इसके द्वारा किया जाता है। साथ ही साथ ब्लड क्लॉटिंग को प्रिवेंट करती है, ब्लड थिनर की तरह यूज होता है और antiplatelet एक्शन शो करता है Ecosprin Tablet. फिर उस, उसके बाद हम बात करेंगे यूजेस के बाद कि Ecosprin Tablet की क्या डोजेज होनी चाहिए, क्या डोजेज होती है। मेनली जो डोज निर्धारित की जाती है वो आपके doctor परामर्श के द्वारा निर्धारित की जाती है, कितना डोज वो देंगे। साथ ही साथ इसको खाली पेट न लें, फूड के साथ लें ताकि जो गैस्ट्रिक बर्न या स्टोमक पेन या अदर जो प्रॉब्लम्स है वो क्रिएट ना हो पाए। साथ ही साथ इसको डायरेक्ट सॉलो किया जाता है, क्रश या चबा के नहीं किया जाता, खाया जाता। साथ ही साथ जब इसे हम रात के समय में लेते हैं Ecosprin Tablet को, ये ज़्यादा इफेक्टिव होती है क्योंकि रात के समय आपका हार्ट अटैक, चेस्ट पेन और हार्ट से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है रात के समय ज़्यादा आने की संभावना होती है, इसीलिए नाइट टाइम में इस टैबलेट को लेना बहुत ही फ्रूटफुल होगा। फिर हम बात करेंगे कि किसको ये टैबलेट नहीं लेनी चाहिए, किसको प्रिकॉशन किस किस पेशेंट में बरतनी चाहिए। सबसे पहले जो चिल्ड्रन 16 साल से कम एज के हैं उनमें ये Ecosprin Tablet नहीं देनी चाहिए। प्रेग्नेंट जो लेडीज़ हैं, अस्थमेटिक जो पेशेंट होते हैं, ब्लीडिंग या पेप्टिक अल्सर डिसऑर्डर वाले जो पेशेंट हैं, और ब्लीडिंग और थिन कर देगा और क्लॉटिंग रोक देगा तो और दिक्कत हो जाएगी। साथ ही साथ लीवर डिजीज, जो सीवियर लीवर डिजीज वाले, सीवियर किडनी डिजीज वाले पेशेंट हैं उनमें नहीं दी जानी चाहिए। साथ ही साथ अपने doctor के परामर्श से ही doctor आपको आपकी कंडीशन के हिसाब से, आपकी हिस्ट्री के हिसाब से जो आपको प्रिस्क्राइब करेगा, जो बताएगा, उसी के हिसाब से आपको ये मेडिसिन लेनी चाहिए। फिर उसके बाद हम बात करेंगे कुछ कॉमन साइड इफेक्ट। कौन-कौन से कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होंगे इस Ecosprin Tablet का, तो मेनली heartburn होता है इसको ज़्यादा कंज्यूम करने से, और ब्लीडिंग टेंडेंसी हमारी इंक्रीज हो जाती है क्योंकि हमारा क्लॉटिंग बन ही नहीं रहा है, ब्लड पतला है तो ब्लीडिंग हमारी बढ़ रही आएगी। साथ ही साथ nausea की कंडीशन, स्टोमक अपसेट हो जाएगा, vomiting की कंडीशन, रनी नोज की कंडीशन और इचिंग की कंडीशन इसमें देखने को मिलती है। मेनली जो Ecosprin Tablet था हमारा, एक blood thinner antiplatelet action show करती है और मार्केट में बहुत ज़्यादा बिकती है, बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती है। अगर इस टैबलेट की जानकारी डियर स्टूडेंट आपको अच्छी लगी हो तो औरों तक जरूर शेयर करिएगा। अब अगला जो हमारा टैबलेट होगा, जो वीडियो होगा, मेडिसिन होगा, किस मेडिसिन पे होना चाहिए वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अपने दोस्तों तक ये वीडियो जरूर शेयर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, all the very best.